आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे प्लास्टिक के फायदे और नुक्सान पर एक छोटा निमंद या इंगलिस में इसे ऐसी भी कहते हैं बढ़ ये हिंदी में निमंद ही पढ़ेंगे प्लास्टिक के फायदे और नुक्सान प्लास्टिक आधोनिक जीवन का एक अनिवारे हिस्सा बन चुका है इसके कई फाइदे हैं लेकिन इसके साथ ही कुछ गंबिर नुकसान भी है प्लास्टिक का सबसे बड़ा फाइदा यह है कि यह हलका मजबूत और सस्ता होता है इसका उपयोग विवीन उत्पादों जैसे की बोदले, बैग, खिलोने और निर्मान समागरी में किया जाता है प्लास्टिक की बहु परिकारिता इसे विवीन उत्पादों में लोग पर यह बनाती है इसके अलाबा प्लास्टिक को आसानी से आकार में डाला जा सकता है जिससे इसे विवीन उत्पादों में बनाया जा सकता है हलाकि प्लास्टिक के कई नुकसान भी है सबसे परमुक्षम अस्याया है कि यह परियावरन के लिए अत्यादी खानी कारक है प्लास्टिक का अब गटन में लंबा समय लगता है और या समुन्दरों और भूमी में परदूशन का कारण बनता है समुन्दर में फेकेगे प्लास्टिक से जलिय जीवन पर गंभीर परवाव पड़ता है और या खादे स्रिंखला में भी परवेश कर सकता है इसके अलावा पलास्टिक के उत्पादन में उप्योग होने वाले रसायनिक पदार्थ स्वास्त के लिए हानिकार हो सकते हैं संचेब में जबकि पलास्टिक के फायदे इसे गमीर जिंदिगी का महत्यकून हिस्सा बनाते हैं इसके प्रावर्णिये और स्वास्तमंदी नुकसान को नजांदाज नहीं किया जा सकता है इसलिए हमें इसके उप्योग को संतुलित करना और अस्थाई विकल्पों की ओर बढ़ना चाहिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद अगर आप हमारे चैनल पर पहली वारा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और लाइक भी कर ले जिससे कि आपको हमारे इसी तरह का वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे और दोस्तों को सेर भी करें वीडियो देखने के लिए दन्यवाद